हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आपका ट्वेल्थ का बोर्ड एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। आज हम बात करने वाले हैं कि आपका जो रिज़ल्ट है वो कब तक आ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखो, अभी अभी आपका ट्वेल्थ का एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है, तो थोड़ा आप पहले रिलैक्स करो। एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, अब उसका रिज़ल्ट का टेंशन मत लो। आपको अब थोड़ा रिलैक्स करना है, क्योंकि इसके बाद आपके लिए एक बहुत ही बड़ा आगे प्रोसेस होने वाला है एडमिशन का, डिग्री कॉलेज का बहुत बड़ा स्टेप होने वाला है इसके बाद। तो इसलिए एग्ज़ाम अभी ख़त्म हो गया है तो थोड़ा रिलैक्स करो। अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले हो या देने वाले हो, थोड़ा रुक के अभी तैयारी करना। तो देखो, आपका अभी एग्ज़ाम ख़त्म हो गया है और M H T C T जो होता है 2023 में होने वाला है ट्वेल्थ के बाद, उसका रजिस्ट्रेशन भी चालू हो चुका है। तो वो जो एग्ज़ाम है M H T C E T का, उसका देखो रजिस्ट्रेशन कब से है, आठ तीन से सात चार तक, यानी कि सात अप्रैल से। तो M H T C E T का एग्ज़ाम एक्चुअली इस बार जून में होने वाला है अपने टाइम पे, ठीक है, जून में हो सकता है, मई एंडिंग में या फिर जून में हो सकता है आपका सी ई टी का एग्ज़ाम। और सी ई टी का एग्ज़ाम जो है वो आपका ट्वेल्थ का रिज़ल्ट आने के बाद ही होगा, ठीक है। जब आपका ट्वेल्थ का रिज़ल्ट आएगा उसके बाद ही एग्ज़ाम होगा M H T C E T का। तो आपका रिज़ल्ट देखो, बहुत सारा जो गूगल है उस पर अलग अलग वेबसाइट्स हैं, न्यूज़ है, तो उसमें एक प्रेडिक्टेड डेट बताया जा रहा है, एक मंथ बताया जा रहा है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारी वेबसाइट पर बताया जा रहा है कि मई में मिड एंडिंग तक, म-, आपका जो मिड मई है, ठीक है, मिड मई तक, वहाँ तक आपका आ सकता है रिज़ल्ट ट्वेल्थ का। बट देखते हैं कि क्या होता है, अभी कुछ ऑफिशियल नहीं है। जैसे कुछ अगर ऑफिशियल अपडेट आएगी तो आपको यहाँ पर तो मिलने ही वाला है अपडेट। और आप चैनल के साथ बने रह सकते हैं आगे की अपडेट्स के लिए, रिजल्ट से जुड़ी हुई या फिर आगे जो एडमिशन प्रोसीजर होता है उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन पता रखने के लिए, उससे जानने के लिए आप यहाँ पर जुड़े रह सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो अपने डाउट पूछने के लिए, सवाल पूछने के लिए। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में, and thank you guys video पूरा देखने के लिए।